प्रेंग की अंदेखी राहे, Unseen Parts of Love गाउं के किनारे बसे एक छोटी सी कस्बे में, रिया अपनी छोटी सी दुनिया में खुश रहती थी रिया का जीवन बहुत ही साधारन था लेकिन उसके दिल में एक अंदेखी चाहत थी, जिसे उसने कभी किसी से नहीं बताया वो हकसर अपने सपनों में एक की कल्पना करती थी, जो उसकी जिन्दगी को रंगीन बना सके कस्बे में एक नया चहरा आया, राहूल राहूल एक फोटोग्राफ था, जो प्राकृतिक तस्वीरे खीचने के लिए शेहर से आया था उसकी आँखों में एक अलगी चमट थी, जो रिया को उसकी ओरा कर्शित करती थी एक दिन, जब रिया नदी के किनारे बैठी थी, राहूल वहां तस्वीरे खीच रहा था अचानक, उसकी नजर रिया पर पड़ी और उसने इस शल्ग को अपने कैमरे में कैद कर लिया उनकी पहली मुलाकात थोड़ी अजीब थी, लेकिन उसके बाद दोनों के बीच दोस्ती शुरू हो बई रिया और राहूल की बातचीत में एक अनोखी सहचता थी, जो उन्हें एक दूसरे के करीब ले आई उनकी की शुरूआत कुछ हैसे हुई, जैसे दोन जान रहे एक दूसरे से मिल गई हो एक दिन, राहूल ने रिया को एक पुराने पुल पर बुलाया, जहांसे नदी का अध्भूत द्रिश्य दिखाई देता था उन्होंने कहा, रिया, मैं तुम्हें इस खूबसूरत द्रिश्य के पीछे की कहानी बताना चाहता हूँ रिया ने उत्सुक्ता से बोचा, क्या ये भी एक कहानी है? राहूल ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ, यह एक प्रेम कहानी है रिया और राहूल की यह मुलाकात उनकी को एक नया मोल दे गई राहुल ने रिया से कहा, तुम्हारे साथ बिदाया हर पल मुझे ये हहसास कराता है कि जिन्दगी कितनी खुबसूरत हो सकती है रिया का दिल धड़ा कुठा, लेकिन उसने अपने भावों को छुपाते हुए कहा, ये जगल सच में बहुत खुबसूरत है उनकी कहानी में हर दिन एक नया रोमांच था राहुल के कैमरे की नजर से रिया ने दुनिया को एक नए नजर ये से देखना शुरू किया उन्होंने साथ में कई खुबसूरत जगहों की सेर की, जो उनकी को और भी खास बना देती थी एक बार, जब वे एक घने जंगल के बीच से गुजर रहे थे राहुल ने रिया से कहा, ये जंगल हमारी कहानी की तरह है, रहसे मय और अदभुत समय के साथ, रिया और राहुल का रिष्टा गहरा होता गया उनके बीच की केमिस्ट्री और समझ ने उनकी को और भी अदभुत बना दिया उन्होंने अपने जीवन को एक ऐसे सफर के रूप में जिया, जो प्रेम और विश्वास से भरा था उनकी यह कहानी इस बात का प्रमान है कि प्रेम एक यात्रा है, जो हमेशा खूबसूरत अनुभवों से भरी होती है रिया और राहुल ने अपने रिष्टे को कभी भी एक साधारन कहानी नहीं बनने दिया, बलकि उसे एक खूबसूरत सफर की तरह जिया